Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए भारतीय अर्थव्यवस्था, जो कि Ramesh Singh जी के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। इसी क्रम में हमारा यहाँ पर अध्याय नौवां चल रहा था, उद्योग एवं विनिर्माण। तो आज इसी क्रम में हम इसका जो है पार्ट टू कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है। देखिए, आपने पार्ट वन में हमने औद्योगिक नीतियों के बारे में जान लिया था, यानी विभिन्न समयों पर जो औद्योगिक नीति हमारे देश में लाई गई हैं तो उनसे हमारे देश की आर्थिक गतिविधि में क्या प्रभाव पड़ा है, उन सब के प्रभावों को हमने देख लिया था। आपकी जो हाल की औद्योगिक नीति है वो आपकी उन्नीस सौ इक्यानवे वाली औद्योगिक नीति है, उसके बारे में हमने विस्तृत विवेचन देख लिया था। आज उससे आगे हम यहाँ पर देखेंगे विनिवेश की प्रक्रिया यानी डिसइन्वेस्टमेंट की प्रक्रिया। जैसा कि आप सब जानते हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे के जो आर्थिक सुधार हुए हैं उसके बाद हमने वास्तविकता में अपनी अर्थव्यवस्था का जो स्वरूप है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला स्वरूप वो पूरी तरह से अपना लिया है। उससे पहले हमारे यहाँ कागजों में तो मिश्रित अर्थव्यवस्था का स्वरूप था, लेकिन ज़्यादातर उसका जो भाग था वो सरकार ही चला रही थी, यानी कि सरकार ही निगमित कर रही थी। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे के जो सुधार हुए हैं उन सुधारों के उपरांत हम यहाँ पर हमारे ऊपर जो सुधार थे उन्नीस सौ इक्यानवे के वो बाध्यकारी सुधार थे, और बाध्यकारी सुधार होने की वजह से हमने अपनी अर्थव्यवस्था का स्वरूप फिर से वही यानी मिश्रित अर्थव्यवस्था की ओर उन्मुख कर दिया है। तो इसमें अब आपका विनिवेश की प्रक्रिया आ जाती है, डिसइन्वेस्टमेंट की आ जाती है। तो देखिए, विनिवेश का मतलब क्या होता है, पहले तो हम विनिवेश का मतलब जान लेते हैं। जो विनिवेश है तो विनिवेश किसी कंपनी में स्वामित्व की बिक्री की प्रक्रिया होती है, यानी कि किसी कंपनी के शेयर वगैरह जो हम बिक्री होती है उसे वास्तव में विनिवेश कहते हैं। तकनीकी रूप से इस शब्द का प्रयोग किसी भी कंपनी के लिए किया जा सकता है, यानी कि अगर हम टेक्निकली इस टर्म को देखें, इन्वेस्टमेंट के टर्म को देखें, तो हम किसी भी कंपनी के लिए कर सकते हैं। लेकिन व्यवहार में अगर बात की जाए और जब राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में बात की जाए तो हमेशा इसकी बात होती है सरकारी स्वामित्व वाली कंपनियों के लिए, यानी खास करके पीएसयू जिसे हम बोलते हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकन, तो उनके लिए बात की जाती है। यानी व्यवहार में हम इसका जो इस्तेमाल करते हैं वो सरकारी स्वामित्व वाली कंपनियों के लिए ही प्रयोग में हम करते हैं। तो ये होगी विनिवेश की बात, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे के सुधारों के बाद सरकार ने ये जरूरत महसूस की कि हमारी जो पीएसयू हैं यानी कि सरकारी स्वामित्व वाली कंपनियां हैं उनके शेयरों को बेचा जाए ताकि बेचकर कुछ मुनाफा कमाया जाए और हमारी जो कंपनियां यानी हमारी जो सरकारी स्वामित्व वाले जो भी कंपनियां हैं वो घाटे में चल रही हैं उनको घाटे से निकाला जाए। तो ऐसे करके सरकार ने यहाँ पर विनिवेश की प्रक्रिया को स्टार्ट किया है। विनिवेश की प्रक्रिया सरकार की ओर से जो है बहुत पहले स्टार्ट कर दी गई थी। हालांकि तब केवल और केवल सरकार ने इन्वेस्टमेंट किया था, बाहरी व्यक्ति इसमें निवेश नहीं कर रहे थे। जैसे सबसे पहले बताई गई है बात कि सरकारी उपक्रमों में निवेश की शुरुआत जो हुई है उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई है और उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत सरकार ने पांच उपक्रमों में मात्र उनतीस करोड़ रुपए से इसकी स्थापना यानी शुरुआत की है। यानी शुरुआत में आप सभी जानते हैं हमें एक आधारी अवसंरचना चाहिए थी, अब कोई निवेश करने को तैयार ही नहीं था, तो मजबूरी ये थी सरकार को ही आगे आना पड़ा है। सरकार ने पांच क्रम उपक्रम स्थापित करवाए हैं और उनमें टोटल खर्चा उस समय जो आया है उन्नीस सौ इक्यावन में वो उनतीस करोड़ रुपए करीब आया है।
उन्नीस सौ इक्यानवे तक अगर बात करें तो देश भर में विस्तृत ऐसे 244 उपक्रमों में सरकार द्वारा कुल 2.4 लाख करोड़ रुपए का निवेश किया जा चुका है। यानी कि अगर उन्नीस सौ इक्यानवे तक का हम वहां पर देखें, अगर मूल्यांकन करें तो हम ये पाते हैं तब तक 244 सरकारी उपक्रमों में सरकार का लगभग 2.4 लाख करोड़ रुपया इन्वेस्ट था। 2019 तक आते आते अगर हम बात करें तो 2019 तक ऐसे उपक्रमों की जो कुल संख्या है वो 348 हो गई, यानी कि सरकारी उपक्रमों की संख्या 348 हो, हो गई थी। इसमें भारत सरकार का कितना कुल सोलह दशमलव चार एक लाख करोड़ रुपया यहाँ पर इसका निवेश था। यानी वर्तमान में आपका लगभग भारत सरकार का 348 सरकारी उपक्रमों में लगभग 16.5 लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट है, यानी ये यहाँ पर बात बताई गई है। तो सरकार कोशिश ये कर रही है लगातार कि अपना शेयर कम किया जाए और निजी निवेशकों का शेयर यहाँ पर बढ़ाया जाए, क्योंकि सरकार का जो पैसा है बहुत ज़्यादा वो होल्ड है। सरकार का मानना ये है अगर हम ये पैसा निकाल कर नई परियोजनाओं के लिए हम लगा देंगे तो ये होगा कि उससे नई परियोजनाओं को भी बढ़ावा मिलेगा, साथ साथ रोजगार भी सृजित होगा और निजी सेक्टर का भी विकास होगा और यानी नौकरियां भी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगी। तो सरकार इसलिए विनिवेश की प्रक्रिया पर ज़्यादा फोकस कर रही है। भारत में विनिवेश की शुरुआत तीन अंतर संबंधित नियामकों के साथ हुई। कौन कौन से तीन अंतर संबंधित नियामक थे? सबसे पहला ये है सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के सुधार के साधन के तौर पर, यानी कि उस समय सबसे बड़ी कमी किस क्या थी? फंड की कमी थी। पूरा सब लोग जो, जो भी सरकारी उपक्रम लगाए गए थे वो जरा जरा बात पर सरकार की ओर देखने लगते थे। तो सरकार ने बार बार यही सोचा कि ये लोग बार बार कुछ भी होता है, कोई प्रौद्योगिकी चाहिए होती है, बार बार हमारी ओर देखें, तो इससे बेटर क्या है, ऐसी प्रक्रिया स्थापित की जाए ताकि इन्हें इनके पास फंड की कभी कमी होने ही ना पाए। आर्थिक सुधारों की प्रक्रिया के अंग के तौर पर ये देखिए, दूसरी बात हमारे पास ये थी उन्नीस सौ इक्यानवे के जो आर्थिक सुधार थे वो बाध्यकारी प्रवृत्ति के थे हम पे, तो हमें ये करना ही करना था। बजटीय आवश्यकताओं के लिए संसाधनों की व्यवस्था करने के साधन के तौर पर ये सभी जानते हैं, क्योंकि ये विनिवेश की प्रक्रियाएं जो होती हैं सरकार के लिए संसाधनों को अरेंज करने के लिए बहुत सहायता प्रदान करती हैं, तो इसलिए ये बहुत जरूरी हो गया था। इन सब के अलावा हमारे देश में जो सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों में जो विनिवेश की प्रक्रिया है इस पर एक सी रंगराजन आयोग इन्होंने बना था ये, तो इन्होंने विश्व भर में जो भी विनिवेश हुआ है या इनके विनिवेश के जो भी विश्व भर में अनुभव है, इन्वेस्टमेंट के जो भी अनुभव है, इनके इनको सबको देखते हुए, इन सबको एनालाइज करते हुए सरकार को इस संदर्भ में एक अत्यधिक सराहनीय और सुव्यवस्थित रूप से सलाह दी। यानी इनका मानना ये था सी रंगराजन आयोग का कि भाई सरकार को इन्वेस्टमेंट की प्रक्रिया सुचारू रूप से चालू करनी चाहिए ताकि सरकार के ऊपर जो अभी अतिरिक्त दबाव बना हुआ है वो दबाव कम हो जाएगा और जो सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम जो फंड की कमी झेल रहे हैं उनसे उन्हें जो है फंड भरपूर मिल पाएगा और उनकी जो गति है वो भी बढ़ पाएगी। सरकार ने विनिवेश की जो प्रक्रिया है ये उन्नीस सौ इक्यानवे में ही आरंभ कर दी है। सरकार ने क्या किया है, उन्नीस सौ सत्तानवे में एक विनिवेश आयोग की भी स्थापना की है ताकि वो इसकी देखभाल कर पाए और विनिवेश प्रक्रिया के विभिन्न पक्षों पर सलाह देने के लिए इसकी स्थापना भी की है। हालांकि जो विनिवेश आयोग बनाया गया था बाद में एक पृथक विनिवेश मंत्रालय स्थापित भी किया गया है इसके बाद में, लेकिन जो नई यूपीए गवर्नमेंट आई है इसने विनिवेश मंत्रालय को विघटित कर दिया। फिलहाल अभी विनिवेश आयोग अभी आपका काम कर रहा है, तो ये बात यहाँ पर बताई गई है।
अब यहाँ पर इसी में ही है विनिवेश के प्रकार, इन टाइप्स ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट, कितने प्रकार के विनिवेश होते हैं। भारत के विनिवेश की प्रक्रिया जो है आपकी ऑफिशियली आप जानते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के साथ स्टार्ट हुई है। ऑफिशियली अगर हम देखें तो हमारे यहाँ दो मुख्य प्रकार इन्वेस्ट डिसइन्वेस्टमेंट के अपनाए गए हैं। कौन कौन से हैं? पहला है आपके यहाँ सांस्कृतिक विनिवेश, जिसे हम टोकन डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो टोकन डिसइन्वेस्टमेंट में क्या है, यहाँ पर इसको हम अभी माइनॉरिटी स्टेक सेल कहते हैं। माइनॉरिटी स्टेक सेल का मतलब क्या है कि किसी कंपनी का हम एक छोटा भाग बेच रहे हैं, बात बाकी स्वामित्व हमारे हाथ में है। यानी हमारे यहाँ जो माइनॉरिटी स्टेक सेल के अंतर्गत जो नीति अपनाई गई है इसमें यह है कि सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के शेयरों का अधिकतम उनचास परसेंट तक यहाँ पर बेचा जाएगा इसमें, यानी किसमें, सांस्कृतिक विनिवेश में। कहने का मतलब क्या हुआ, देखिए किसी कंपनी का जैसे मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट है, तो हंड्रेड परसेंट में इक्यावन परसेंट की हकदार यहाँ पर होल्डिंग किसके पास रहेगी, गवर्नमेंट के पास रहेगी। बाद बाकी उनचास परसेंट गवर्नमेंट क्या है, किसी प्राइवेट फर्मों को यहाँ पर बेचने के लिए रख देगी। तो इस तरह के इन्वेस्टमेंट को यहाँ पर सांस्कृतिक विनिवेश कहा गया है, यानी माइनॉरिटी स्टेक सेल भी कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर दिक्कत क्या है, माइनॉरिटी स्टेक सेल में गवर्नमेंट ने जो टारगेट रखा था उनचास परसेंट का, वो टारगेट पूरा नहीं हो पाया। यहाँ पर मुश्किल से पाँच से लेकर दस परसेंट शेयर ही इनके बिक पाए हैं। यानी इस टोकन डिसइन्वेस्टमेंट वाली प्रक्रिया में केवल पाँच से दस परसेंट प्राइवेट सेक्टर वालों ने ही यहाँ पर विनिवेश किया, पूरा उनचास परसेंट किया ही नहीं विनिवेश, तो ये प्लानिंग फेल हो गई। दूसरी बात क्या है, इसके द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों में उनकी कार्यकुशलता बढ़ाने के लिए नए परिवर्तन नहीं किए गए, यह इस प्रक्रिया का यानी मुख्य कमी थी। सबसे बड़ी बात क्या थी कि यहाँ पर कोई भी नए उद्यमी इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाह रहे थे, इन्वेस्ट इसलिए नहीं करना चाह रहे थे क्योंकि इनकी कार्यशैली जो कार्यप्रणाली है उसमें कोई सुधार नहीं किया गया, क्योंकि उसके उस, वो सब वो सब चीज़ें गवर्नमेंट के हाथ में ही रही। तो इस वजह से ये टोकन डिसइन्वेस्टमेंट था, इस पर ज़्यादा फोकस नहीं किया और ये ज़्यादा सक्सेसफुल हमारे देश में नहीं हो पाया। अब है यहाँ पर सामरिक यानी स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। जैसा कि नाम से ही आप देख रहे हैं, एक स्ट्रेटेजी बनाकर पूरी प्लानिंग बनाकर इन्वेस्टमेंट करना है, तो ये सामरिक इन्वेस्टमेंट बोला जाएगा। तो यहाँ पर विनिवेश को एक प्रक्रिया बनाने के लिए जिसके द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों की कार्यकुशलता को बढ़ाया जा सके तथा सरकार अपने आप को उन क्रियाओं से भार मुक्त कर सके, यानी किन क्रियाओं से, जो कि उसके ऊपर दबाव बनी हुई है, जो कि बार बार सरकार को फोर्स कर रही है कि आप इन्हें चलाइए, और सरकार के पास उसको चलाने का पर, जो है पर्टिकुलर अनुभव नहीं है। तो सरकार ने क्या किया है, यहाँ पर सामरिक विनिवेश की प्रक्रिया स्टार्ट की जाएगी पूरी स्ट्रेटेजी बनाकर कि भाई यहाँ पर मान लीजिए हमें किसी कंपनी का पूरा मन जो ऊपर का टॉप लेवल वाली जो अथॉरिटी है उसको हैंडल करना है, तो उसमें प्राइवेट सेक्टर के कितने लोग आएंगे, तो पूरा गवर्नमेंट यहाँ प्लान करेगी। पहले वाली प्रक्रिया में ऐसा नहीं होता था। पहली वाली में क्या था, पूरा जो भी सिस्टम है, जो भी वहां पर जो कार्यशैली है वो गवर्नमेंट के हाथ में रहती थी, केवल प्राइवेट कंपनियां जो है इन्वेस्टमेंट कर सकती थी, पैसे का इन्वेस्टमेंट कर सकती थी। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जरूरत पड़ने पर अथॉरिटी भी यहाँ पर ट्रांसफर की जा सकती है। यानी जरूरत पड़ने पर क्या है कि मान लीजिए हमें लग रहा है कि यहाँ पर सीईओ किसी प्राइवेट कंपनी का बनाया जाना चाहिए, तो हम यहाँ पर वो भी करेंगे। तो ये सामरिक विनिवेश वाली प्रक्रिया है।
सरकार ने जो है सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों को यहाँ पर सामरिक में और गैर सामरिक में वर्गीकृत किया। सामरिक का मतलब क्या है कि देखिए सामरिक, थोड़ा सा सामरिक, ये वाला सामरिक नहीं है, यहाँ पर सामरिक का मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देश के लिए बहुत ज़्यादा इनकी प्रायोरिटी है। तो उन उद्योगों को इन्होंने कैटेगराइज कर लिया है सामरिक और गैर सामरिक में। तो सरकार ने यहाँ पर मार्च 1999 में यहाँ पर यह घोषणा की है कि जो गैर सामरिक उद्योग हैं इनमें अपनी साझेदारी को घटाकर 26% कर देगी। यानी कि अभी जो इनकी साझेदारी की बात चल रही थी इक्यावन परसेंट वाली, तो इनका मानना यह है कि 100% में से गवर्नमेंट अपनी जो साझेदारी है वो घटाकर मात्र 26% कर देगी और बाद बाकी 74% किसके लिए रख देगी, बिक्री के लिए रख देगी, यानी जो गैर सामरिक है। दूसरी बात यहाँ पर यह है, यदि जरूरी हुआ तो सामरिक उद्यमों में, यानी अर्थात जो अस्त्र शस्त्र, युद्धोपकरण वगैरह या परमाणु ऊर्जा या इनसे संबंधित क्रियाएं हैं, तो सरकार अपनी अधिकांश साझेदारी को इसमें कायम रखेगी। क्यों रखेगी? क्योंकि ये सामरिक मुद्दे में आ जाते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा देश के लिए इंपॉर्टेंट है। हो सकता है अगर किसी प्राइवेट फर्म के हाथ में इनको दे दिया जाए तो इसका वो गलत यूज भी कर सकती है। कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो हमारे देश की सरकार के, के ऊपर ही हावी पड़ जाए। तो सरकार ने ये सोच विचार करके समझ कर ये वाली चीज़ें सारी अपनी अंडर में रखी हैं। हालांकि इसमें भी इन्वेस्टमेंट को प्रोत्साहित करने के लिए गवर्नमेंट की पॉलिसी है, लेकिन फिलहाल यहाँ बताया गया है कि यहाँ पर जो वैसे गैर सामरिक हैं उनमें यहाँ पर गवर्नमेंट प्रपोज कर रही है, लगातार ये कह रही है हम इसमें अपना शेयर कम कर रहे हैं और 74% या इससे भी ज़्यादा हम 80% तक इन्वेस्टमेंट के लिए लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं। तो ये बात यहाँ पर बताई गई है। सामने जो सामरिक विनिवेश है इसका सार बताया गया है। यहाँ पर बताया गया है कि न्यूनतम इक्यावन परसेंट शेयरों का इसमें विनिवेश होगा, यानी कि न्यूनतम कितना हो सकता है, इक्यावन परसेंट का इसमें हो सकता है। और शेयरों को बड़े पैमाने पर एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर को बेचा जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है, ऐसा नहीं है किसी रैंडमली किसी को बेच दिया, नहीं, एक प्रॉपर यानी कि जो उसके बारे में पूरी गवर्नमेंट को जानकारी होगी, क्योंकि सामरिक दृष्टि वाले जो भी मुद्दे हैं या सामरिक दृष्टि वाले जो भी उद्योग हैं वो देश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, देश के लिए संवेदनशील भी हैं। और मान लीजिए जैसे रक्षा उद्योग है, रक्षा उद्योग किसी गलत कंपनियों के हाथ में चला गया तो हो सकता है देश की जो, जो भी सुरक्षा है, आंतरिक सुरक्षा है, उसके लिए खतरा बन जाए। हो सकता है वो आदमी अगर सपोज that यानी कोई कंपनी में हम कोई प्राइवेट फर्म रक्षा उद्योग अगर हैंडल कर रही है और वो गलत हाथों में हथियार बेचने लग गई तो क्या होगा, तो वास्तव में देश में नक्सली जैसे संगठन और ज़्यादा संगठन खड़े हो जाएंगे। तो गवर्नमेंट ये बड़े पैमाने पर ये एनालिसिस करती है, ऐसे नहीं पकड़ा देती है किसी को कि हाँ भाई आइए कि फलानी कंपनी को हमने ये फलाने को दे दिया, नहीं, ऐसे नहीं। तो इसलिए यहाँ पर बात की गई है स्ट्रेटेजिक पार्टनर की, यानी गवर्नमेंट प्रॉपर देखभाल कर तब ये सौंपेगी कंपनियां, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले इस सामरिक जो इन्वेस्टमेंट हुआ है तो इसमें सबसे पहले स्टार्टिंग कैसे हुई है, तो इस प्रकार के जो विनिवेश की शुरुआत हुई है वो सबसे पहले मॉडर्न फूड इंडस्ट्री लिमिटेड से हुई है। और दूसरा यहाँ पर जो विनिवेश हुआ है सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम में वो बालको में हुआ है। तो यहाँ पर वही शुरुआती कंपनियां हैं जिनमें ये सामरिक यहाँ पर किया गया है, विनिवेश किया गया है, तो वो बात यहाँ पर बताई गई है।
वर्तमान आपकी जो विनिवेश नीति है, यानी कि जो डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी है, उसके बारे में बताया गया है कि वर्तमान में विनिवेश की प्रक्रिया क्या है। उन्नीस सौ इक्यानवे की जो नीति की विचारधारा थी वो क्या कहती है? वो ये कहती है कि पीएसयू में लोगों के स्वामित्व को प्रोत्साहित किया जाएगा क्योंकि वे देश की संपत्ति हैं। देखिए, उस समय की विचारधारा लगातार जो पीएसयू है उनको प्राइवेट सेक्टर के हाथ में सौंपने के फेवर में नहीं थी। उनका मानना ये था कि ये राष्ट्र की शक्तियां हैं, देश के लोगों की संपत्तियां हैं, तो इनका स्वामित्व बहुत सोच समझ कर दिया जाए। तो यहाँ पर वही चीज़ें यहाँ पर इसमें रखी गई थी कि भाई पीएसयू को क्या है कि पीएसयू में लोगों के स्वामित्व को प्रोत्साहित किया जाएगा क्योंकि वे देश की संपत्ति है। सीमित हिस्सेदारी की बिक्री वाले मामले में सरकार कम से कम इक्यावन परसेंट शेयर अपने पास रखेगी। यानी सीमित हिस्सेदारी का मतलब क्या है कि बहुत सारे जो सामरिक उद्योग होते हैं, यानी देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण उद्योग होते हैं, संवेदनशील उद्योग होते हैं, तो उनमें गवर्नमेंट की हिस्सेदारी सबसे ज़्यादा रहेगी, यानी इक्यावन परसेंट शेयर गवर्नमेंट के पास रहेंगे। पचास परसेंट तक या अधिक शेयरों को रणनीतिक विनिवेश के तहत बेचे जा सकते हैं, यानी कि जो स्ट्रेटेजिक जो डिसइन्वेस्टमेंट है इसके तहत ये बेचे जा सकते हैं। ये बात यहाँ पर इसमें भी रखी गई थी। सरकार जिस वर्तमान में विदेश जो विनिवेश की नीति है इसका अनुपालन जो करती है वो बताई गई है। देखिए, पहला इसमें है सीमित हिस्सेदारी की बिक्री, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, सूचीबद्ध जो पीएसयू है इनको सबसे पहले यहाँ पर लिया जाएगा, जो जो लिस्टेड पीएसयू है, और यहाँ पर शुरुआत में वही न्यूनतम 25 परसेंट के मानक को यहाँ पे हासिल किया जाएगा, यानी गवर्नमेंट अपनी इनमें हिस्सेदारी घटाएगी, लगभग 25 परसेंट पे ले आएगी। ऐसे नए पीएसयू को सूचीबद्ध किया जाएगा जिन्होंने लगातार तीन सालों में शुद्ध मुनाफा कमाया है, यानी गवर्नमेंट आइडेंटिफाई करेगी कौन से ऐसे पीएसयू हैं जिन्होंने लगातार शुद्ध मुनाफा कमाया है, क्योंकि शुद्ध मुनाफा वाले जो पीएसयू होते हैं उनको लेन, लेने वाले जो लेनदार होते हैं उनकी संख्या काफ़ी अच्छी खासी होती है, क्योंकि उनकी ग्रोथ ऑलरेडी पहले से हो रही है। तो कोई आप समझ सकते हैं, कोई भी कंपनी जब किसी कंपनी में देखती है कि पहले से ग्रोथ अच्छी खासी चल रही है तो वो उसके लिए ज़्यादा बोली लगाती है, तो वही चीज़ बताई गई है। पीएसयू की पहचान यहाँ पर डीआईपीएएस यानी निवेश एवं लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग है, ये करेगा कि कौन सी पीएसयू को अब बेचा जाना चाहिए ताकि गवर्नमेंट के ऊपर से ये भार कम हो सके। रणनीतिक जो विनिवेश है यानी स्ट्रेटेजिक जो डिसइन्वेस्टमेंट है, इसके अंतर्गत पीएसयू के जो 50 परसेंट या उससे अधिक शेयर यहाँ पर बेचना तय हुआ है। फरवरी 2016 की नीति में ये कहा गया है कि जो स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट वाली प्रोसेस है इसमें किसी भी पीएसयू के हम 50 परसेंट से ज़्यादा शेयर यहाँ पर बेचेंगे। खास करके नीति आयोग ऐसे पीएसयू की पहचान करेगा और इसके विभिन्न पक्ष पर यह सलाह भी देगा। यहाँ पर सीजीडी यानी विनिवेश पर जो सच, सचिवों का समूह बना हुआ है नीति आयोग में, तो नीति आयोग की अनुशंसा में ये को ये ध्यान में भी रखेगा कि भाई ये ये क्या नीति आयोग ने जो डिसीजन लिया है वो सही है या गलत है, तो इसके लिए ये सीजीडी यहाँ पर रखा गया है। यहाँ पर नोट बताया गया है कि हमारे यहाँ में कितने आपके यहाँ पीएसयू कार्यरत हैं और उनका पूरा जो कैपिटलाइजेशन है, मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो कितना है वो बताया गया है। अप्रैल 2020 तक की अगर बात करें तो देश में सत्तावन सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम जो कि स्टॉक बाजार में सूचीबद्ध हैं, यानी एनएसई और बीएसई प्लेटफॉर्म पर सूचीबद्ध हैं, और इनका सकल बाजार पूंजीकरण यानी जो आपका मार्केट कैपिटलाइजेशन इनका जो है वो तेरह लाख करोड़ रुपए का है। यानी कि यहाँ पर बताया गया है कि इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना है, तेरह लाख करोड़ रुपए का था। तो यहाँ पर अब धीरे धीरे करके सरकार इनमें से अपनी हिस्सेदारी घटाती जा रही है और प्राइवेट सेक्टर को इसमें इन्वॉल्व होने के लिए प्रोत्साहित कर रही है।
यहाँ पर एक ये बनाया गया है लोक परिसंपत्तियों का व्यापक प्रबंधन करने के लिए पूरा इन्होंने एक लोक परिसंपत्ति जो प्रबंधन है विभाग है इस स्थापना की है और उद्देश्य इसका यही है जो सरकारी संपत्ति हैं उनको ये बेचने में, बिक्री करवाने में ये सहायक हो। तो वर्ष 2016 के बाद जब विनिवेश प्रक्रिया सरकार की एक व्यापक नीति बन गई है, यानी सरकार 2016 के बाद आप जानते हैं आपकी तत्कालीन बीजेपी सरकार आई है और बीजेपी सरकार में कोशिश यही की जा रही है कि जितनी जो प्राइवेट फर्म, जो सॉरी प्राइवेट फर्म बोल रहा हूँ मैं, पब्लिक जो भी पीएसयू हैं, जो भी घाटे वाले पीएसयू उनको तत्काल हटाया जाए, यानी सरकार के ऊपर बोझ ना बनाया जाए। तो ये इसके तहत ये कर रहे हैं कि इन्होंने क्या किया है कि यहाँ पर एक विनिवेश की व्यापक नीति अपनाई है और लोक संपत्तियों का व्यापक प्रबंधन का एक, एक अंग बन गई है ये नीति। वर्तमान विनिवेश नीति की घोषणा के पहले सरकार के द्वारा विनिवेश जो विभाग था, यानी कि जो आपका जो इन्वेस्टमेंट वाला जो विभाग था, ऑफिस था, इसका नाम बदलकर निवेश एवं लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग इसका नाम कर दिया गया है। ध्यान देने वाली बात क्या है, जो विनिवेश विभाग था इसका नाम सरकार ने निवेश एवं लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग ये नाम इसका रख दिया है। और इसके अंतर्गत जो विभाग के द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम है इनके लिए निम्न चार पहलों को सुनिश्चित किया गया है। निम्न चार पहल का मतलब क्या है कि कौन कौन सी ये पहल करेगा ये विभाग इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए। इष्टतम लाभ की प्राप्ति तथा आर्थिक वृद्धि को बढ़ाना। यानी इष्टतम लाभ का मतलब क्या है कि जो भी हमारी पीएसयू बिके उनसे हमें सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हो। पूंजी एवं वित्तीय पुनर्संरचना द्वारा परिसंपत्तियों को उत्तोलन, यानी कि जो भी पूंजी या वित्तीय जो परिसंपत्तियां हैं इनके जरिए जो परिसंपत्तियां इनके जरिए उत्तोलन का मतलब होता है लेवरेज। देखिए लेवरेज एक प्रकार की छूट होती है। लेवरेज जो एक टर्म है, ये लीवरेज या लेवरेज जिसे बोलते हैं, ये एक ये आपका जो है शेयर मार्केट में टर्म यूज होता है। इसका मतलब क्या होता है, किसी चीज़ पर छूट देना, तो उसे लेवरेज कहते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए तो हम यहाँ पर सरकार कुछ चीज़ों का कुछ छूट भी देगी। पूंजी बाजार के माध्यम से निवेशकों के विश्वास में वृद्धि करना, निर्णय प्रक्रिया को तार्किक बनाकर प्रबंधन को दक्ष बनाना, यानी कि जो निर्णय प्रक्रिया है, जो भी जो भी डिसइन्वेस्टमेंट की प्रक्रिया है इसको तार्किक बनाया जाए, ऐसा ना हो कि गलत हाथों में कंपनियां बिक जाएं। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर ये काम कौन करेगा, निवेश एवं लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग करेगा। और उद्देश्य यही है कि भारत सरकार के पास कम से कम पीएसयू रह जाएं, यानी ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें प्राइवेटलाइज किया जाए ताकि सरकार के ऊपर जो वित्तीय बोझ पड़ रहा है उसको कम किया जा सके। विनिवेश जो प्रक्रिया रही है ये वास्तव में पूरी सफल नहीं हो पाई है। हालांकि सरकार प्रयास तो कर रही है उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से, लेकिन इससे जो प्राप्ति हुई है इसके उपयोग पर विवाद रहा है, खास करके क्योंकि जो पैसा मिलता है सरकारें कई बार क्या होती हैं उस पैसे को किसी नए उद्योग की स्थापना में न लगाकर अपने यानी कि अपनी सरकार चलाने के लिए लगा लेती हैं। तो कई बार क्या होता है आर्थिक विकास इससे नहीं हो पाता है। तो ये विवाद का काफ़ी विषय रहा है कि भाई इसका पैसा इस, इससे मिलने वाले पैसे का उचित प्रकार से प्रयोग किया जाए। तो इस विवाद का क्रम विकास जो है वो मूलतः तीन चरणों से होकर गुजरता है। तीन चरणों में हम देखेंगे कहाँ कहाँ पर हमें विवाद देखने को मिलता है।
चरण एक में जो इन्वेस्टमेंट वगैरह हुआ है, डिसइन्वेस्टमेंट हुआ है, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे दो हज़ार के मध्य में माना गया है समय इसका, इसमें विनिवेश द्वारा जो भी प्राप्ति हुई है इसका उपयोग सरकार के द्वारा जो बजट की आवश्यकताएं हैं इनको पूरा करने के लिए किया गया है, यानी बजट की जो भी आवश्यकताएं हैं, वित्तीय घाटे वगैरह हैं, इनको कम करने के लिए इसका उपयोग उस समय किया गया है। जन कल्याण की जो भी स्कीम चल रही है उनके लिए किया गया है, उद्योगों को बढ़ाने के लिए हम नहीं कर पाए हैं। चरण दूसरा क्या है, इस चरण की अवधि जो बहुत कम रही है, दो हज़ार से दो हज़ार तीन बताई गई है विशेषज्ञों में। तो यहाँ पर हमें दो नए विकास देखने को मिलेंगे। क्या क्या दो नए विकास हैं? पहला है, सरकार सर्वप्रथम सरकार ने यह प्रथा शुरू की है कि प्राप्ति का उपयोग न केवल वित्तीय घाटे को कम करने के लिए किया जाएगा बल्कि कुछ अन्य उद्देश्यों के लिए किया जाएगा। यानी हाँ, यहाँ पर मतलब सामाजिक उद्देश्य भी इन्होंने जोड़ दिए हैं, ठीक है। यानी यहाँ पर इसमें क्या है, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों में जैसे पुनर्निवेश वगैरह या फिर जो भी सरकारी ऋण को चुकाने वगैरह के लिए या फिर सामाजिक क्षेत्र में विकास के लिए, तो इस तरह की बातें भी इसमें ऐड कर दी हैं। दूसरे में यहाँ पर यह बात कही गई है, दूसरा यह है कि दो हज़ार और एक की शुरुआत में एक व्यापक सर्वसम्मति तत्कालीन वित्त मंत्री के प्रस्ताव पर हुई। यानी तत्कालीन वित्त मंत्री ने इसके जो है जो विनिवेश जो प्रक्रिया आ रही है, तो विनिवेश की प्राप्ति के उपयोग के संदर्भ में अपनी यहाँ पर राय दी है, तो वो राय यहाँ पे बताई गई है। तो विनिवेश से प्राप्ति के कुछ अंशों का उपयोग निम्न प्रकार से प्रस्तावित किया गया है, कैसे कैसे यूज करना है, यानी जो भी इस समय हमें पैसा मिला है तो किस तरह से वो यूज किया गया है वो बताया गया है। तो विनिवेश किए गए सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम में ही उसे अधिक उन्नत बनाने के लिए किया जाएगा। यानी जो भी पैसा हमें मिलेगा, जो भी सरकार को फायदा होगा, उससे सरकार प्रयास ये कर रही है कि जिस उद्यम को बेचकर सरकार ने पैसा कमाया है उसकी जो खामियां हैं, तकनीकी उसमें प्रॉब्लम है, उसको दूर करने के लिए यहाँ पर हम उस पैसे का उपयोग करेंगे। सामाजिक आधारभूत संरचना, खास करके शिक्षा, स्वास्थ्य, सेवा, इन सबको बढ़ावा देने के लिए जो भी इन्वेस्टमेंट का पैसा सरकार को मिलेगा उसमें लगाया जाएगा। श्रम बल के पुनर्वास में किया जाएगा, यानी कि आप सभी जानते हैं जब लगातार हमारे यहाँ जब उद्यमों का विकास होगा तो श्रम की भी मांग होगी, तो सरकार ये प्रयास करिए श्रम बल के पुनर्वास में ये पैसा खर्च किया जाएगा। और खास करके आप देखेंगे जब यानी कोई पब्लिक कंपनी यानी गवर्नमेंट कंपनी है, प्राइवेट होती है, तो हो सकता है उसमें मजदूरों की काट छाट हो जाए, तो काट छाट होने की दिशा में क्या होगा, लोग जो है सरकार से रुष्ट हो जाएंगे, सरकार से नाराज हो जाएंगे। तो सरकार क्या प्रयास करती है कि ऐसे लोगों को किसी दूसरे काम में लगाया जाए ताकि उन्हें ये ना लगे कि हमारी नौकरी सरकार ने छीन ली है। चरण तीन में क्या हुआ है, अब देखिए चरण तीन जो इन्वेस्टमेंट का रहा है इसमें बताया गया है, इस चरण में सरकार के द्वारा यहाँ पर दो महत्वपूर्ण निर्णय फिर से लिए गए हैं। एक तो एक राष्ट्रीय कोष की स्थापना की गई है, एक राष्ट्रीय निवेश कोष बनाया गया है, नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड बनाया गया है। ध्यान रखना ये ये दो हज़ार पाँच में बनाया गया है, यानी ये इंपॉर्टेंट है। नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड जो आपका जो है ये जनवरी दो हज़ार पाँच में इसकी स्थापना हुई है। और यह जो निधि है आपकी, ये भारत की जो संचित निधि आती है अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर के तहत, उस कोष से अलग ये फंड बनाया गया है। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे फंड जो बनाए जाते हैं, जैसे पीएम केयर्स अभी बनाया गया था, तो ये अनु जो आपके संविधान में वर्णित अनुच्छेद में जो फंड की प्रक्रिया बताई गई है संचित कोष वाली, उससे अलग प्रक्रिया है इसकी।
राष्ट्रीय निवेश कोष की जो राशि है स्थायी प्रवृत्ति की होगी, क्योंकि इसका जो पैसा है वो इसी में रहेगा और वो परिसंपत्तियों को बेचकर इसमें लाया जाएगा। कोष की पचहत्तर फीसदी राशि का इस्तेमाल जो है चुनिंदा सामाजिक क्षेत्र योजनाओं को वित्त उपलब्ध कराने के लिए ये किया जाएगा, यानी खासकर शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा। और बाद बाकी ट्वेंटी फाइव फीसद जो बचा हुआ पैसा है उसका इस्तेमाल पीएसयू पूंजी की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जाएगा, यानी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकन जो कंपनियां हैं उनमें जो खामियां हैं या तकनीकी जरूरतें हैं उनको पूरा करने के लिए बाद बाकी पैसे का इस्तेमाल होगा। इसके अलावा दो, दूसरा यहाँ पे कार्य क्या किया गया, जो एनआईएफ है, नहीं नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड है, इसका पुनर्गठन हुआ है। तो फिर से सरकार ने यहाँ पर दो हज़ार नौ में सरकार ने जो विनिवेश प्राप्ति उपयोग की नीतियों में परिवर्तन की स्वीकृति दी है, यानी एनआईएफ फंड का फिर से पुनर्गठन किया है। तो यहाँ पर इन्होंने एक शर्त यहाँ पे लगा दी है कि तीन वर्ष की अवधि की सभी विनिवेश प्राप्तियां हैं जो भी होंगी इनका उपयोग चुनिंदा सामाजिक क्षेत्र की योजनाओं में किया जाएगा। यानी इन्होंने सरकार ने पहले ये कर दिया प्रावधान कि तीन साल के भीतर भीतर जो भी हमने पीएसयू बेचकर परिसंपत्तियों को बेचकर हमने जो भी हमने फंड इकट्ठा किया है उन तीन साल, यानी तीन साल का यहाँ टाइम रख दिया है सरकार ने, तीन वर्ष का टाइम रख दिया है, तो उन सब का पैसा जो होगा वो किसमें, चुनिंदा सामाजिक क्षेत्र खास करके शिक्षा, स्वास्थ्य या इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने के लिए इनमें हम इस्तेमाल करेंगे। तो ये बात गवर्नमेंट ने यहाँ पर स्पष्ट रूप से रख दी है। हालांकि वर्तमान जो नीति है अभी की, इसमें फिर से परिवर्तन किया गया और जनवरी दो हज़ार तेरह में सरकार ने राष्ट्रीय जो निवेश कोष है इसको फिर से पुनर्गठित किया है, यानी इसमें फिर से संशोधन किया है और यह तय किया गया कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह से विनिवेश प्राप्तियों को वर्तमान लोक लेखा में एनआईएफ सीट्स में जमा कराया जाएगा, यानी कि ये जो फंड है ये अटैच कर दिया है, यानी कि जो आपका संवैधानिक रूप से जो फंड बनाए जाते हैं उसके साथ इसे अटैच कर दिया है, ताकि लोक लेखा में यहाँ पर इसे सीट्स में साथ में जो लोक लेखा जो फंड है इसमें इसे रख दिया गया है। वो रीजन यहाँ पर यही है क्योंकि कई बार क्या होता है ये फंड पृथक होने की वजह से इसका इस्तेमाल ही नहीं हो पाता है। तो सरकारें क्या करती हैं, कई बार इसे निकाल ही नहीं पाती। अब निकाल ही नहीं पाएंगे तो उसे लोक कल्याण का कार्यों में कैसे लगा पाएंगे, तो इसे अटैच कर दिया। अटैच करने से लाभ ये होगा कि हम लोक लेखा वाले फंड में से जरूरत पड़ने पर इसको निकाल पाएंगे, हमसे मतलब सरकार। नोट, अब नोट में क्या बताया गया है, संघीय बजट दो हज़ार बीस इक्कीस के द्वारा संबद्ध वित्तीय वर्ष में विनिवेश के माध्यम से यहाँ पर आपके दो दशमलव एक जीरो लाख करोड़ रुपए धन के प्राप्ति का लक्ष्य रखा गया है। यानी कि हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट है, अभी आपकी वर्तमान जो सरकार है, मोदी गवर्नमेंट है, उसमें ये ये लक्ष्य रखा गया है कि हमें दो हज़ार बीस इक्कीस में लगभग दो दशमलव एक जीरो लाख करोड़ रुपया इकट्ठा करना है पीएसयू को बेचकर, यानी सरकारी परिसंपत्तियों को बेचकर इतना धन यहाँ पर हमें एकत्रित करना है ताकि हमारी जो विभिन्न परियोजनाएं हैं उनको हम संचालित कर पाएँ। अब ये तो आपने पढ़ लिया किसके बारे में, आपने पीछे जो पढ़ लिया आपने विनिवेश के बारे में पढ़ लिया। अब यहाँ पर आपकी बात आती है एमएसएमई सेक्टर के बारे में, यानी माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस जिसे हम कहते हैं, तो इसके बारे में हम बात करेंगे ये होता क्या है।
देखिए एमएसएमई के बारे में आपने सुना होगा, माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस के बारे में। तो एमएसएमई का जो विनियमन है, यानी पूरा जो रेगुलेट होता है, ये सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम विकास अधिनियम एक है एक्ट 2006 का, इसके तहत इसका विनियमन किया जाता है। पहली बात ये जान लीजिए। एमएसएमई कानून 2006 के अनुसार एमएसएमई को यहाँ पर दो वर्गों में बांटा गया है, एक तो विनिर्माण है और दूसरे इसमें उपक्रम आ जाते हैं, ठीक है। और ये संयंत्र और मशीनरी के निवेश के मामले में परिभाषित होते हैं, यानी कि इसमें एक तो विनिर्माण विनिर्माण आ जाता है, दूसरा उपक्रम जो छोटे छोटे मोटे इकाइयां हैं वो आ जाती हैं, एक तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं और अन्य छोटे मोटे एक उपक्रम, ये सब आ जाते हैं इसमें, ठीक है। और ये संयंत्र और मशीनरी में निवेश के मामले में परिभाषित होते हैं, यानी इनमें ऑब्वियस सी बात है विनिर्माण इकाइयों में संयंत्र वगैरह लगे होंगे, मशीनरी लगी होगी, उपक्रम वगैरह स्थापित किए गए होंगे, तो ये बताया गया है यहाँ पर। सरकार के द्वारा जो प्रस्तावित नई परिभाषा है, इसमें यहाँ पर जो आपका जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग है, इसकी सीमा बताई गई है कि कितने कितने तक के यहाँ पर ये इसमें रखे जाएंगे। तो यहाँ पर पाँच करोड़ रुपए से कम वार्षिक कारोबार वाले जो हैं एमएसएमई को सूक्ष्म में रखा गया है, सूक्ष्म उद्यम की श्रेणी में रखा गया है। पाँच से लेकर पचहत्तर करोड़ रुपए के जो वार्षिक कारोबार वाले एमएसएमई है, इनको लघु वाली श्रेणी में रखा गया है। और पचहत्तर से लेकर ढाई सौ करोड़ रुपए के आर्थिक कारोबार वाले जो एमएसएमई है, इनको मध्यम उद्यम की श्रेणी में रखा गया है, यानी मीडियम वाली श्रेणी में इन्हें रखा गया है। ये आप समझ लीजिए, ये वर्तमान की अभी अभी जो वर्तमान का जो एमएसएमई का जो क्राइटेरिया है उसके अकॉर्डिंग बताया गया है कि भाई एमएसएमई में अभी कौन कौन से उद्यम रखे गए हैं, तो ये आप याद रखना। देखिए एक बात और ध्यान देना है, ये करंट का इश्यू है, तो हमेशा आप ध्यान रखना जब भी गवर्नमेंट करंट में करंट के लेवल पर यहाँ पर परिवर्तन करती है तो करंट के आंकड़े पढ़ने हैं, वहाँ पर ये वाला आंकड़ा नहीं पढ़ना है, समझ रहे हैं आप। वहाँ पर आप ये वाला आंकड़ा नहीं देखेंगे, वहाँ पर आप करंट आपकी जो मैगजीन में जो छप कर आएगा आंकड़ा वो देखेंगे। हो सकता है ये लिमिट चेंज कर दे सरकार, यानी अभी तक तो ये लिमिट चल रही है, हो सकता है दो महीने बाद चेंज कर दे, तीन महीने बाद चेंज कर दे, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। भारत में एमएसएमई की स्थिति क्या है, यानी सरकार जो इसे प्रोत्साहित कर रही है लगातार, तो इसकी स्थिति क्या है, यानी कि क्या इससे रोजगार मिल पा रहा है, क्या ये योगदान दे पा रहे हैं। तो जैसा कि नाम से ही हम जान चुके हैं, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, यानी कि सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग थे ये, ठीक है। तो यानी कि आप समझ सकते हैं सूक्ष्म उद्योग, लघु उद्योग, मध्यम उद्योग, तो ये ऐसे उद्योग हैं जो कि एकल, यानी जो एकल परिवार है उनके द्वारा भी किए जाते हैं, बहुत सारे लघु कुटीर उद्योग जो ग्राम स्तर पर किया किए जा रहे हैं उनके द्वारा किए जाते हैं, तो ये सब लोग इसमें आ जाते हैं। तो वित्तीय वर्ष 2018-19 के आंकड़े के अनुसार ये बताते हैं आंकड़े कि एमएसएमई के तहत भारत में लगभग 6.34 करोड़ उद्यम सक्रिय हैं, यानी इसके तहत लगभग जो उद्यम है लगभग 6 करोड़ आप मान के चलिए, आप एक लमसम आंकड़ा जो है अपना जो है लमसम कि 6 करोड़ उद्यम हमारे यहाँ सक्रिय हैं। इनमें से अधिकांश जो उद्यम हमारे यहाँ लगे हुए हैं लगभग इक्यावन परसेंट इस सेक्टर के वो आपके ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित हैं। पहली बात ये जान लीजिए।
एमएसएमई सेक्टर का जो है देश की जीडीपी में 29% का योगदान है। ये देखिए, ये फैक्ट है, इंपॉर्टेंट, ठीक है। यानी अभी वर्तमान में आपकी देश की जीडीपी में जो 2000 अभी का जो आंकड़ा है, यानी जो आपके हाल के ही आंकड़े हैं भारत सरकार के जो मई 2020 में आंकड़े जारी हुए हैं, उसके अकॉर्डिंग देश की जीडीपी में एमएसएमई का 29% का योगदान है। वर्तमान में एमएसएमई में सबसे ज्यादा लोग रोजगार प्राप्त कर रहे हैं, यानी 11 करोड़ लोगों को जो रोजगार उपलब्ध करा रहा है। हालांकि इनमें से अधिकांश लगभग 55% रोजगार जो है वो शहरी क्षेत्रों में है, क्योंकि ज़्यादातर जो बड़े-बड़े जहाँ पे मीडियम इंटरप्राइजेस लगे हुए हैं वो शहरों में लगे हुए हैं, तो इनमें से अधिकांश लोग रोजगार की तलाश में शहरों में इनमें रोजगार कर रहे हैं। तो वही चीज़ बताई गई है कि अधिकांश लगभग 55% रोजगार शहरी क्षेत्रों में स्थित एमएसएमई द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। इनमें से 11 करोड़ में से लगभग 55% यानी लगभग मान के चलते हैं 6 से 6.5 करोड़ के करीब लोग जो है मीडियम एंटरप्राइजेस में शहरों में काम कर रहे हैं। वर्तमान में एमएसएमई के तहत लगभग 99.5% उद्यम सूक्ष्म श्रेणी के हैं, यानी कि यहाँ पर भी ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर माइक्रो कैटेगरी वाले उद्यम ज़्यादा हैं, यानी यहाँ पर जो सूक्ष्म प्रकृति वाले जो उद्यम जो हैं उनकी संख्या सबसे ज़्यादा है, 99.5% है। यानी माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस तो बोला गया है, तो यहाँ पर माइक्रो वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा देश के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में सूक्ष्म उद्यमों की संख्या समान है लगभग, यानी जो माइक्रो एंटरप्राइजेस है उनकी संख्या समान है। देखिए सूक्ष्म उद्यम आप सब लोग जानते होंगे, सूक्ष्म उद्यम एकल वाले होते हैं। एकल का मतलब क्या है, एक पूरी फैमिली चला रही है, एक कोई व्यक्ति चला रहा है, हो सकता है अपने परिवार के भाई भाई हैं वो मिलकर चला रहे हैं, मियाँ बीवी चला रहे हैं, तो ये सूक्ष्म उद्यम की प्रकृति में आ जाते हैं। लेकिन लघु और मध्यम श्रेणी यानी कुल एमएसएमई का लगभग 0.5% है, यानी यहाँ पे आप समझ सकते हैं, यानी कि साढ़े निन्यानवे परसेंट या निन्यानवे पॉइंट फाइव परसेंट आपका माइक्रो है और दशमलव पाँच में आपका आ जाएगा लघु और मध्यम श्रेणी। तो बताया गया है कि अधिकांश उद्यम शहरी क्षेत्रों में स्थित हैं और जो लगभग 5 करोड़ कामगारों के लिए रोजगार उपलब्ध कराते हैं, यानी कि जो मीडियम आपका स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस वाले उद्यम है इनमें लगभग 5 करोड़ लोग काम कर रहे हैं, वो भी शहरों में, ठीक है। और माइक्रो वाले जो हैं वो उनमें क्या है, यानी एकल परिवार वाले उद्योग हैं, तो वो बताया गया है यहाँ पर। समाज के विभिन्न वर्गों तक एमएसएमई की कितनी पहुंच हुई है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि भाई जीडीपी में भी अच्छा खासा योगदान है, बहुत सारे लोग इसमें रोजगार भी प्राप्त कर रहे हैं। तो यहाँ हम देखेंगे कौन-कौन से क्षेत्रों में कहाँ-कहाँ तक ये कितना पहुंच पाया है। तो वर्तमान में देश में एमएसएमई क्षेत्र के 66% उद्यम समाज के निचले वर्ग के से जुड़े लोगों के द्वारा संचालित किए जाते हैं। निचले का मतलब क्या है, वही निम्न कैटेगरी की जो निम्न जातियों के लोग हैं उनके द्वारा ये उद्यम चलाए जा रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये गवर्नमेंट के आंकड़े कह रहे हैं। इनमें से 12.5% अनुसूचित जाति के लोग, 4.1% अनुसूचित जनजाति के लोग और 49.7% अन्य पिछड़ा वर्ग से संबंधित लोग माइक्रो कैटेगरी वाले उद्यमों को संचालित कर रहे हैं। सभी श्रेणियों के एमएसएमई के कर्मचारियों में लगभग 80% जो है पुरुष हैं और 20% ही यहाँ पर महिलाएं इन्वॉल्व देखी गई हैं।
भौगोलिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो देश के केवल सात राज्यों में ही लगभग 50 परसेंट एमएसएमई स्थित हैं, यानी सात राज्यों का जिक्र किया गया है जहां पर एमएसएमई की संख्या 50 परसेंट के करीब है। कौन कौन सी हैं? यूपी में 14 परसेंट, पश्चिम बंगाल में 14 परसेंट, तमिलनाडु में 8 परसेंट, महाराष्ट्र में 8 परसेंट, कर्नाटक में 6 परसेंट, बिहार में 5 परसेंट और आंध्रा में 5 परसेंट। यानी कि यहाँ पर हम देखते हैं एमएसएमई में सबसे टॉप पर कौन है? यूपी है, उत्तर प्रदेश है। उसके बाद यानी यूपी और पश्चिम बंगाल यहाँ पर है। अभी तो फिलहाल दोनों समान है, लेकिन यहाँ पर अगर आप एनुअल सर्वे देखेंगे तो उसमें यूपी को पहले पर पाएंगे। सरकार ने नए उद्यमों की स्थापना और मौजूदा उद्यमों के विकास के लिए अनेक योजनाएं भी शुरू की हैं, जैसे नाम दिए गए हैं पीएमईजीपी है, prime minister employment generation programme है, सीजीटीएमएसई है, credit guarantee trust for micro and small enterprises, class credit linked capital subsidy scheme है, Sphurti scheme of fund for regeneration regeneration of traditional industries, MSE CDP, micro and small enterprises cluster development programme, यानी बहुत सारे प्रोग्राम जो चलाए जा रहे हैं गवर्नमेंट के ताकि एमएसएमई को बढ़ावा दिया जा सके। उद्देश्य सरकार का यही है, क्योंकि कहीं ना कहीं इन उद्योगों को बढ़ावा देने से आत्मनिर्भरता आएगी, क्योंकि ये सेल्फ एम्प्लॉय वाला सिस्टम यहाँ पर लागू हो जाता है। ज़्यादातर उद्योग क्या है, खुद को रोजगार देने वाले उद्योग हैं ये। एमएसएमई के विकास और प्रोत्साहन के लिए सरकार ने हाल में कुछ और भी पहल की है, जैसे एक यूएएम होता है, उद्योग आधार ज्ञापन होता है। तो ये यूएम वाली जो प्रक्रिया थी पहले बहुत टफ होती थी, अब इसको आसान बना दिया है। तो यूएएम योजना को सितंबर 2015 में अधिसूचित किया गया है और इसका ध्येय क्या है, कारोबार को आसान बनाना है। तो इसके तहत उद्यमी को एक विशिष्ट उद्योग आधार संख्या यूएन नंबर मिल जाता है। तो इसके लिए क्या है, ऑनलाइन ज्ञापन यहाँ पर भरना होता है। एक लंबी चौड़ी प्रक्रिया नहीं है, पहले से पहले जैसे होता था उद्योग व्यापार मंडल से मिलता था, अब ऐसा नहीं है, अब ऑनलाइन सब कुछ कर दिया है। इसके अलावा उद्योग जगत के लिए रोजगार केंद्र की स्थापना की है। तो जून 2015 में एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज फॉर इंडस्ट्रीज यानी उद्योग जगत के लिए रोजगार केंद्र की स्थापना भी इसमें की गई है। वर्तमान में फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, वर्तमान में इसका कितना योगदान है, देखिए ये आंकड़े भूलने नहीं है, आंकड़े आपको याद रखने हैं। तो वर्तमान समय में देश की करीब 6 करोड़ आबादी ऐसे उपक्रमों का देश में इसमें योगदान दे रही है, और इसके सॉरी 6 करोड़ बोल रहा हूँ, वर्तमान समय में देश की करीब देश में करीब 6 करोड़ ऐसे उपक्रम स्थित हैं और ये देश की जीडीपी में इनका योगदान उनतीस परसेंट का है और 11 करोड़ लोगों को यहाँ पर रोजगार मिल रहा है। साथ ही साथ इसके देश के निर्यात में, देखिए ध्यान देने वाली बात यह, निर्यात में भी इसका अच्छा खासा योगदान है, पचास परसेंट का योगदान है। आपके जो भारत सरकार के मई 2020 के आंकड़े उनके अकॉर्डिंग बताया गया है कि जो एक्सपोर्ट हमारे यहाँ सामान होता है उसमें 50 परसेंट सामान एमएसएमई सेक्टर से ही आता है। समझ रहे हैं आप, निर्यात वाला 50 परसेंट सामान एमएसएमई से ही आता है। तो समझ सकते हैं अगर एमएसएमई पे अगर हम जोड़ देंगे तो हमारा निर्यात भी बढ़ेगा। तो यहाँ पर हमें एमएसएमई पर बहुत ज़्यादा जोर देने की आवश्यकता भी है।
इसके अलावा यहाँ पर अगली हेडिंग है क्षेत्रीय चिंताएं, सेक्टोरल कंसर्न्स। यहाँ पर कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जिनको लेकर गवर्नमेंट वास्तव में बहुत चिंतित है, क्योंकि ये सेक्टर कहीं ना कहीं आधारी संरचना में रखे जाते हैं, यानी माना जाता है इन्हीं से अन्य उद्योगों को आधार मिलता है। तो कई वैश्विक और घरेलू कारणों के चलते आपके दो औद्योगिक क्षेत्र, खास करके इस्पात, स्टील इंडस्ट्री और एल्यूमिनियम जो है, ये कुछ चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। जैसे क्या चुनौतियां हैं वो भी हम देखेंगे। सबसे पहले आपका जो इस्पात उद्योग है यानी स्टील इंडस्ट्री है, इसके बारे में हम देख लेते हैं कि इसमें स्टील इंडस्ट्री में भारत सरकार के समक्ष क्या-क्या चुनौतियां आ रही हैं। देखिए, भारत चीन के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश है, यानी हम जो इस्पात का मैन्युफैक्चरिंग हो रही है हमारे यहाँ, तो उसे मैन्युफैक्चरिंग करने में विश्व में हमारा दूसरा स्थान है। जहां भारत की वैश्विक इस्पात उत्पादन में छह परसेंट की हिस्सेदारी है, वहीं चाइना की हिस्सेदारी कितनी है, तिरपन दशमलव आठ परसेंट की यहाँ पर चाइना की हिस्सेदारी है इस्पात उत्पादन में, यानी चाइना की काफ़ी ज़्यादा है। उपभोग की दृष्टि से देखें तो भारत का स्थान विश्व में तीसरा है, यानी अगर हम कंजम्पशन देखें अपने आप कितना हम इसे उपभोग कर पा रहे हैं, तो विश्व में हमारा स्थान तीसरा है। वहीं चीन जो है इस मामले में विश्व का सबसे बड़ा इस्पात उपभोक्ता है, सबसे ज़्यादा जो इस्पात का इस्तेमाल चाइना में हो रहा है। समझ रहे हैं आप। भारतीय इस्पात उद्योग अधिक उधारी, उधार का मतलब आप जाने हैं कर्ज, कच्चे सामान की अधिक कीमत के साथ साथ कम उत्पादन के कारण तुलनात्मक रूप से नुकसान में है। देखिए, हमारे यहाँ दिक्कत ये आ रही है कि जो इस्पात उद्योग है, वैसे कोशिश सरकार ने यही की है कि जहाँ से अयस्क निकाले जाते हैं वहीं उपक्रम स्थापित किए जाएं। अब लेकिन दिक्कत ये भी आ रही है कि वहाँ पर स्थापित उपक्रम तो वहाँ पर स्थापित कर दिए हैं, लेकिन वहाँ पर बाजार नहीं है। भाई मान लीजिए झारखंड में उपक्रम स्थापित है, आपके बंगाल में स्थापित उपक्रम है, लेकिन वहाँ बाजार नहीं है। बाजार आपका मुंबई में है, बाजार आपका जो है ऊपर दिल्ली में है, तो ये भी दिक्कत आ रही है। तो इसलिए क्या है, जो कीमतें हैं वो बढ़ जा रही हैं, तो लगातार सरकार को यहाँ पर नुकसान उठाना पड़ रहा है। भारत सरकार ने भारी इस्पात आयात को रोकने और घरेलू उत्पाद को स्थायी बनाने के लिए निम्नांकित कदम उठाए हैं। देखिए, यहाँ पर होता क्या है, आप लोग ये जानते होंगे, जब स्थानीय स्तर पर हमारी जो लागत बढ़ जाती है तो लोग क्या करते हैं, जो विदेशों से आयात किया हुआ इस्पात है उस पर फोकस करने लगते हैं, उस, उस, उसकी ओर उन्मुख होते हैं। तो सरकार प्रयास ये कर रही है कि जो लोग या जो कंपनियां विदेशों से इस्पात आयात करते हैं उनको रोका जाए, उन पर भारी भारी भरकम कस्टम ड्यूटी लगाया जाए, ताकि ये लोग हतोत्साहित हों और अपने देश में निर्मित इस्पात को ही यो उपयोग करें। तो यहाँ पर वही सब कुछ कदम उठाए गए हैं, सरकार के द्वारा बताया गया है कि कुछ प्राथमिक लौह व इस्पात उत्पादों पर पाँच परसेंट का जो सीमा शुल्क है ये बढ़ाया गया है। उद्देश्य यही है कि जो भारतीय इस्पात है, भारतीय इस्पात को यहाँ पर अग्रणी बनाया जाए। चीन, मलेशिया और दक्षिण कोरिया से औद्योगिक श्रेणी वाले इस्पातों के आयात पर रोक है, यानी क्योंकि जब हमारे यहाँ उपलब्ध है तो आप ये चाइना, मलेशिया, दक्षिण कोरिया से क्यों मंगा रहे हैं। अब होता क्या है कि ये कंपनियां जो होती हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां इनसे टाइप कर लेती हैं चाइना वालों से, मलेशिया वालों से। इन्हें ये लालच रहता है कि हमारे यहाँ वाला इस्पात हमें महंगा पड़ रहा है, चाइना से इस्पात जो सस्ता मिल जाएगा, तो इस लालच में ये कंपनियां क्या करती हैं, आयात कर लेती हैं, तो सरकार को ऐसे घाटा होता है।
इसके अलावा यहाँ पर तार में मिश्र धातु, इस्पात व गैर मिश्र धातु के गर्म घुमावदार चपटे उत्पादों पर 20% का तात्कालिक सीमा शुल्क लगाना, यानी कि यहाँ पर जो तार, जो आपकी जो भी जो कॉइल, जो कॉइल वगैरह आती हैं, जो आप वायर वगैरह देखते हैं, यानी कि जो तमाम जो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के वायर जो होते हैं, यानी आप जानते होंगे इसके अलावा और भी जो वायर वगैरह जो आते हैं, तो उनमें जो आपका इस्पात पड़ा होगा तो उस पर बताया गया है कितना कि धातु इस्पात या गैर मिश्रित धातु के गर्म घुमावदार चपटे उत्पाद जो हैं इन पर 20% का तात्कालिक सीमा शुल्क लगाया जाएगा। उद्देश्य सब यही है कि कैसे भी करके आयात को हतोत्साहित करें, स्टील के उत्पादकों के जो आयात हो रहा है उसको हतोत्साहित किया जाए ताकि स्थानीय स्टील है इसका प्रोडक्शन, इसकी सेल बढ़ पाए। इस्पात के लिए लौह अयस्क पर निर्यात शुल्क 10% घटाया गया है, यानी यहाँ पर हमने निर्यात शुल्क कम कर दिया है, यानी कि उद्देश्य यही है कि हमारा जो इस्पात है वो ज़्यादा से ज़्यादा अन्य देशों तक पहुँच पाए। अब एल्यूमिनियम उद्योग की हम यहाँ पर देखते हैं, एल्यूमिनियम उद्योग में क्या दिक्कतें आ रही हैं हमारे सामने। तो दुनिया में भारत एल्यूमिनियम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। ध्यान देने वाली बात यह है, ये सब फैक्ट हैं, ये दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है भारत चीन के बाद, यानी चीन पहले नंबर पे आता है। और हम लोग कंजम्पशन में अगर देखें, उपभोग में अगर देखें तो तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता है हम लोग, यानी चीन के बाद हमारा तीसरा नंबर आ जाता है उपभोग करने में एल्यूमिनियम में। तो आज भारत करीब साढ़े चार मीट्रिक टन एल्यूमिनियम उत्पादन करता है और तीन दशमलव आठ मीट्रिक टन, टन हमारे यहाँ खपत है। तो भारतीय एल्यूमिनियम उद्योग के सामने कुछ चुनौतियां हैं, यहाँ पर भी कुछ चुनौतियां हैं। जैसे बताया गया है कि साल 2011 और 15 के बीच में जो एल्यूमिनियम की कीमत है ये दुनिया में लगभग 41% गिरी है, यानी दुनिया में इसकी मांग कम हो गई है, मांग कम होने की वजह से यहाँ पर इसकी कीमत में गिरावट हुई है। तो यहाँ पर बताया गया है कि गिरावट होने के और भी कुछ रीजन रहे हैं। भारत में इसकी कुल मांग के अनुपात में आयात काफ़ी बड़ा है, यानी कि वही चीज़ जो मैंने अभी वहाँ पे इस्पात में बताई थी, तमाम कंपनियां जो होती हैं, यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कंपनियां हैं या एमएनसी जिन्होंने अपने यहाँ यहाँ पे प्लांट लगाए हैं, वो ये करती हैं भारतीय इस्पात ना खरीद कर या भारतीय एल्यूमिनियम ना खरीद कर अपने देश से इस्पात ले आती हैं। तो ऐसे में क्या है, जो भारतीय इस्पात है वो रखा रह जाता है। अब जब वो रखा रह जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है उससे हमें कोई मुनाफा होगा ही नहीं। तो वही सब चीज़ यहाँ बताई गई है कि ये लोग आयात कर लेते हैं, आयात करने की वजह से ये समस्या क्रिएट हो रही है। भारत के लिए इसका उत्पादन उत्पादन लागत जो हमारी आ रही है, यानी हमारी जो उत्पादन लागत निकल कर आ रही है, ये अंतर्राष्ट्रीय दामों से अधिक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस्पात सॉरी एल्यूमिनियम का दाम कम है, लेकिन हमारी उत्पादन लागत इतनी ज़्यादा आ जा रही है कि हमारा दाम इनसे ज़्यादा निकल जा रहा है। तभी जो कंपनियां हैं चोरी छिपे इनसे मंगा रही हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर से आयात कर रही हैं ऐसे, तो इस वजह से सरकार को चपत लग रही है। तो ये बात यहाँ पे बताई गई है। वर्ष 2015-16 से भारतीय क्षमता काफ़ी बढ़ी है, लेकिन इसके इस्तेमाल में सुधार नहीं आया है। रीजन कि वही है, वैश्विक कीमतों में लगातार गिरावट के चलते ऐसा हुआ है। तो हो सकता है आने वाले दिनों में और भी कुछ रहे और इसमें जो है सुधार देखने को हमें मिले।
अब हमारी हेडिंग है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश उपाय, यानी foreign direct investment policy measures. तो इसके बारे में हम जानेंगे। देखिए, किसी भी देश के लिए जो प्रत्यक्ष निवेशी विदेशी निवेश है ये आर्थिक विकास का एक महत्वपूर्ण वाहक होता है, क्योंकि जो देश एफडीआई ज़्यादा प्राप्त करता है उसके पास ज़्यादा अवसर होते हैं उच्च विकास दर को प्राप्त करने के या उसको बनाए रखने के और उत्पादन बढ़ाने के भी। रीजन क्या है? प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कोई कर्ज नहीं है, कोई ऋण नहीं है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि यह गैर ऋण वित्तीय संसाधनों का एक प्रमुख स्रोत है। गैर ऋण क्यों है? क्योंकि मान लीजिए आप किसी बैंक से लोन लेकर लेकर आते हैं तो आपको उसकी तय ब्याज दर पर भुगतान करना पड़ता है कि भाई हमने इतनी ब्याज दर पर हमें इसकी जो है इसका ऋण भुगतान करना है। लेकिन यहाँ पर क्या है, एफडीआई एक ऐसा माध्यम होता है, इसके जरिए हम किसी कंपनियों को प्रोत्साहित करते हैं कि भाई आप हमारे देश में आइए और अपना इन्वेस्टमेंट कीजिए। जब इन्वेस्टमेंट कोई कंपनी हमारे देश में करेगी तो उसमें क्या है, वो अपने पार्टनरशिप के तौर पर करेगी। वो किसी कर्ज यानी कोई कोई जो कर्ज दान, दानदार जो कर्ज देने वाला है उसकी तरह थोड़ी ना देगी कि हम कर्ज दे रहे हैं, नहीं, बल्कि पार्टनर की तरह यहाँ पर अपना बिहेव करेगी। तो उससे क्या होगा, हमें अपना आर्थिक विकास बढ़ाने में अच्छी खासी मदद मिलती है। तो इसलिए ये गैर ऋण वित्तीय संसाधनों का एक प्रमुख स्रोत है। वर्ष 2019 की शुरुआत तक भारत सरकार ने अर्थव्यवस्था में एफडीआई को बढ़ावा देने के लिए निम्नांकित नीति अपनाई है। कौन-कौन सी नीति अपनाई है? बीमा और पेंशन निधि जो है यहाँ पर 26%, रक्षा क्षेत्र में उनचास परसेंट एफ डी आई तक की अनुमति दी गई है, यानी जो बीमा और पेंशन आपकी यहाँ निधियां हैं उनमें 26% स्वचालित मार्ग के तहत और रक्षा क्षेत्र में यहाँ पर उनचास परसेंट तक की एफडीआई की अनुमति दी गई है। वहीं जो चिकित्सकीय उपकरण हैं, चिकित्सकीय उपकरण के निर्माण में व्हाइट लेवल एटीएम और रेलवे आधारभूत ढांचे में यहाँ पर 100% तक की एफडीआई की अनुमति दी गई है, यानी इनमें 100% एफडीआई की यहाँ पर अनुमति गवर्नमेंट ने दी है। भारत में निर्मित और उत्पादित जो खाद्य पदार्थ हैं इनके विपणन में इसमें भी 100% एफडीआई की अनुमति दी गई है। पीएसयू कंपनियों के प्रबंधन के लिए एक नई नीति लाई गई है जिसमें रणनीतिक विनिवेश शामिल है, यानी स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट, जिसके बारे में हम शुरुआत में ही चर्चा कर चुके हैं, ये रखा गया है पीएसयू के लिए। और इस एफडीआई के लिए उदार प्रावधान माना गया है, ये माना गया है कि एक उदार प्रावधान होगा, इसके जरिए पीएसयू को भी सुधारने में मौका मिलेगा। बात करें सरकार की जो प्रयास हैं उन प्रयासों में कितनी सफलता मिली है, देश को कितना लाभ हुआ है, तो दर्श 2019-20 दिसंबर तक देश में छब्बीस दशमलव एक जीरो अरब अमेरिकी डॉलर की यहाँ पर एफडीआई इक्विटी का अंतर प्रवाह यहाँ पर हुआ है, यानी एक इक्विटी के रूप में समता जो शेयर बोलते हैं उसके रूप में यहाँ पर हमें छब्बीस दशमलव एक जीरो अरब अमेरिकी डॉलर प्राप्त हुआ है। वर्ष 2019-20 में हमारा जो सकल एफडीआई इक्विटी अंतर प्रवाह का लगभग 80% की जो प्राप्ति हुई है वो हमारे जो सिंगापुर, मॉरिशस, नीदरलैंड और यूएसए और जापान से हुई है, यानी इन देशों से, ये पांच देश हैं, इन पांच देशों से 80% प्रवाह की हमारे यहाँ प्राप्ति हुई है।
यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के प्रभाव को देखते हुए और जापान, सॉरी जापान बोल रहा हूं मैं, चाइना के बढ़ते हुए प्रभाव को रोकने के लिए यहाँ पर कोविड नाइन्टीन प्रभाव में सरकार ने कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाया है। जैसे अप्रैल 2020 में भारत सरकार के द्वारा एफडीआई नीति में एक बदलाव की घोषणा की गई। यहाँ पर बदलाव में प्रावधान किया गया कि इसके अंतर्गत उन देशों जिनमें भारत की भू सीमा रेखा संपर्क में आती है, यानी कि जो देश भारत की भू सीमा रेखा से संबद्ध हैं, खास करके यहाँ पे इनडायरेक्ट रूप में चाइना को इंगित किया गया है, से देश में होने वाले ऐसे निवेशों को पहले अनुमति लेने की आवश्यकता का प्रावधान किया गया है। क्योंकि चाइना के बढ़ते हुए प्रभाव को रोकने के लिए सरकार ने ये किया है कि भाई अगर मान लीजिए हमारे हमारे देश से सीमा जिसकी टच हो रही है और वो हमारे देश में निवेश करना चाहता है तो उसको पहले सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी, तभी वो किसी कंपनी में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर पाएगा। उद्देश्य यही है जो चाइना का प्रभाव बढ़ रहा है भारत में लगातार बढ़ता जा रहा है, उसको कम किया जाए, कैसे भी चाइना पर से निर्भरता कम की जाए। तो इसलिए हमने यहाँ पर यहाँ पर एक प्रयास ये वाला किया है। यहाँ पर अगली आपकी हेडिंग है व्यवसाय करने की सहूलियत, यानी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। तो ये है क्या? देखिए, ये विश्व बैंक समूह का एक वार्षिक प्रकाशन है और 2004 से ये जारी हो रहा है। डूइंग बिजनेस रिपोर्ट विश्व के देशों को उनके जो नियम है या व्यवसायिक गतिविधि हैं इनको विस्तार देते हैं और जो उन पर रोक लगाते हैं के आधार पर इन्हें आंकते हैं। यानी कि यहाँ पर ये इसमें एनालिसिस किया जाता है कि किन देशों में व्यवसाय को बढ़ावा दिया जा रहा है, किन देशों में व्यवसाय के मामले में वहाँ पर जो कह सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर या अवसंरचना मजबूत है या सरकार प्रोत्साहित कर रही है नए नए उद्यमियों को, नए नए निवेशकों को या नए जो भी स्टार्टअप को सरकार प्रोत्साहित कर रही है, तो उनके आधार पर उसकी रैंकिंग की जाती है कि भाई कौन सा देश बिजनेस लगाने के लिए बेटर है। तो इसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के नाम से जानते हैं। जारी किसके द्वारा? विश्व बैंक समूह के द्वारा ये रिपोर्ट 2004 से जारी की जा रही है। इसे लोकप्रिय तौर पर ease of doing business report भी कहा जाता है। इस रिपोर्ट में 12 मापदंडों के आधार पर इसकी माप की गई है। यहाँ पर 12 मापदंड लिए गए हैं। हालांकि यहाँ पर अंतिम दो मापदंड जो है उन्हें कैलकुलेट नहीं किया जाता है, यानी उन्हें अभी फिलहाल में कैलकुलेट नहीं किया जाता है क्योंकि उसमें दिक्कत क्या है वो भी मैं बताऊंगा। जैसे व्यवसाय शुरू करना, निर्माण की अनुमतियों से निपटना, बिजली मिलना, जायदाद का पंजीकरण करवाना, ऋण मिलना, छोटे निवेशकों की सुरक्षा, कर भुगतान, सीमा पार व्यापार, अनुबंधों को लागू करना, दिवालियापन का समाधान करना, कामगारों को रोजगार देना और सरकारों से अनुबंध करना। देखिए ये अभी शामिल नहीं है क्योंकि इनकी स्थिति सभी देशों में एक जैसी नहीं है। कामगारों को रोजगार देना, सरकारों से अनुबंध, क्योंकि सरकारों के अपने अपने जो कानून है, किसी भी देश के कोई यूनिवर्सल कानून थोड़ी ना आए हैं, तो भाई यूनिवर्सल नहीं है तो उस हिसाब से ये वाले जो रखे गए हैं, यानी ये जो मापदंड रखे हैं, इन्हें यहाँ पर इसमें कैलकुलेट नहीं किया जाता है, इनका उपयोग नहीं किया जाता। हालांकि इसमें रखे गए हैं, अन्य देशों पर यूज किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर सॉरी अन्य देशों पर भी नहीं किए जाते हैं ये, क्योंकि ये यूनिवर्सल नहीं है, ठीक है, इसलिए ये वाले इसमें यानी रखे तो गए हैं, हो सकता है आने वाले समय में भविष्य में इस्तेमाल किए जाएँ, तो अभी तो नहीं किए जा रहे हैं। देश की रैंकिंग वहाँ किए गए सर्वेक्षण और साक्षात्कारों के आधार पर की जाती है, यानी कि वहाँ पर सर्वे जो किए जाते हैं, साक्षात्कार किए जाते हैं, इनके द्वारा इसकी रैंकिंग की जाती है। इसमें संगठित क्षेत्र से जुड़े वकील, कंपनियों के जो कार्यपालक हैं यानी एग्जीक्यूटिव जो हैं, इनको शामिल किया जाता है, इनके आधार पर रैंकिंग निकाली जाती है।
भारत को इस मामले में नट्स और बोल्ट्स दृष्टिकोण को अपनाना होगा, जिसके अंतर्गत फीडबैक, प्रबोधन यानी मॉनिटरिंग और निरंतर समायोजन यानी एडजस्टमेंट, इसकी व्यवस्था हो। नट और बोल्ट का मतलब क्या है? नट और बोल्ट दृष्टिकोण ये कहता है कि आपको फीडबैक लेना है, भाई प्रतिपुष्टि करनी है कि लोग संतुष्ट हैं या नहीं हैं। मान लीजिए नए नए उद्यमी हैं, उन्हें अपने यहाँ रोजगार स्थापित करने में, उन्हें रोजगार स्थापित करने के लिए क्या एनवायरनमेंट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ठीक है। प्रबोधन यानी उनकी मॉनिटरिंग में ऐसा तो नहीं है सरकार लगातार व्यवधान डाल रही है, पॉलिटिकल पार्टियां लगातार व्यवधान डाल रही हैं, ऐसा तो नहीं है। निरंतर समायोजन यानी, यानी मार्केट के साथ उनका एडजस्टमेंट हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। तो इस आधार पर ये बताया गया है कि भारत को ये नट और बोल्ट वाली दृष्टिकोण इसमें अपनाने की जरूरत है। अब देखिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वाले मैंने आंकड़े यहाँ पर नहीं डाले हैं, यानी क्यों नहीं डाले हैं, रीजन ये है कि चेंज होते रहते हैं। वैसे तो आपकी किताब में सन 2020 के अकॉर्डिंग अगर देखें तो 2020 की जो ease of doing business report थी उसके अकॉर्डिंग हमें 190 देशों की सूची में हमारा जो स्थान मिला है तिरसठवां स्थान भारत ने प्राप्त किया है, यानी कि हमारे यहाँ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अकॉर्डिंग हमें तिरसठवां पद प्राप्त हुआ है, ठीक है। यानी कि जो पिछले वर्ष की जो रिपोर्ट है उससे हम चौदह ऊपर हैं, यानी पिछले साल की जो रिपोर्ट थी हमारी दो हज़ार उन्नीस की उससे हम काफ़ी सुधार आया है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं। तो हमने यहाँ पर इसलिए नहीं रखा है क्योंकि हर साल ये रिपोर्ट आती है और हर साल रिपोर्ट आती है तो यहाँ पर उतार चढ़ाव होता रहता है। और अभी हो सकता है मैं 2020 वाली रिपोर्ट के आंकड़े यहाँ पर डाल दूँ और आप 2021 में देखें, 2021 में नई रिपोर्ट आ जाए तो आप भी कहेंगे सर आपने हमें पुराने आंकड़े दे दिए। तो यहाँ पर आप अपना करंट अफेयर देख कर चलें। यहाँ पर इसी क्रम में एक अगला एक पहल है गवर्नमेंट की, मेक इन इंडिया। यानी मेक इन इंडिया का मतलब आप जानते ही होंगे। यहाँ पर हमें क्या करना है, बहुराष्ट्रीय जो कंपनियां हैं या घरेलू कंपनियां हैं इनको भारत में ही अपने उत्पाद बनाने को प्रोत्साहित करने के लिए भारत सरकार ने सितंबर 2014 में ये scheme make in India start की है। उद्देश्य इसका क्या है, दृष्टिकोण क्या है, भारत में पूंजीगत व प्रौद्योगिकी निवेश, यानी पूंजीगत निवेश और प्रौद्योगिकी टेक्निकल, क्योंकि कोई कंपनी अपने यहाँ जब कारखाना स्थापित करेगी तो टेक्नोलॉजी भी लेकर आएगी, तो यहाँ पर पूंजीगत भी होगा और प्रौद्योगिकी निवेश भी होगा, दोनों को आकर्षित किया जाएगा। उद्देश्य क्या है, अर्थव्यवस्था के जो 25 क्षेत्र हैं इनमें मूलतः रोजगार सृजित करना है, इनके कौशल विकास पे बल देना है, जैसे ऑटोमोबाइल हुआ, उड्डयन हुआ, जैव प्रौद्योगिकी, रक्षा विनिर्माण या विद्युत मशीनरी है, खाद्य प्रसंस्करण है, तेल या गैस वगैरह है, तो इन सब में हमें यहाँ पर फोकस देना है। जैसे करके सरकार ने 25 क्षेत्रों में रोजगार सृजन के लिए इन पर बल दिया है। इसका लोगो क्या है, यानी इसका लोगो जो है इसकी प्रेरणा एक अशोक चक्र से ली गई है। इसमें लंबे डग भरता हुआ एक शेर है और जो दांतेदार पहियों से बना हुआ है, जो कि आप ये देख सकते हैं। यानी ये मेक इन इंडिया का लोगो है, आपको याद भी होगा। यानी एक शेर के रूप में दिखाया गया है जिसके भीतर जो गरारी वगैरह जो होती नहीं है, यानी एक इंजन के भीतर होता है सेटअप होता है, उसी तरह का सेटअप दिखाया गया है कि लगातार आगे गतिमान होता हुआ सेटअप ये दिखाया गया है इसमें, तो आप देख पा रहे हैं। इसमें अपनाई गई नीतियों में क्या है, कारोबार को हमें आसान बनाना है, पुराने पड़ चुके जो कानून है इनको हमें दूर करना है जिससे व्यापार में बाधा आ रही है। इसके साथ साथ इसमें हंड्रेड स्मार्ट सिटी बनाने का लक्ष्य भी रखा गया है।
पीएसयू कंपनियों का विनिवेश करना है, यानी पीएसयू कंपनियां, सरकारी कंपनियों में विनिवेश करना है, युवाओं के लिए कौशल विकास और रोजगार की व्यवस्था भी करना है, ये इसमें रखा गया है। यहाँ पर जो आपकी जो मेक इन इंडिया पहल है, तो मेक इन इंडिया पहल ये चार स्तंभों पर आधारित है। कौन कौन सी यहाँ पर चार स्तंभ इसमें रखे गए हैं? नई प्रक्रिया, नई बुनियादी ढांचे, नए क्षेत्र और नई सोच। ये चार यहाँ पर इसके स्तंभ रखे गए हैं जिसके जरिए हम मेक इन इंडिया को बढ़ावा देना है, नई नई प्रक्रिया अपनानी है, नया बुनियादी ढांचा तैयार करना है, नए क्षेत्रों में जाना है और एक नई सोच लेकर आनी है। तो इस संदर्भ में भारत सरकार ने यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कदम भी उठाए हैं, जैसे सूचना के प्रसार के लिए यहाँ पर और निवेशकों से वार्तालाप के लिए एक संवादमूलक पोर्टल भी बनाया है जिसके जरिए लोग इंटरेक्ट कर पाएँ, यानी विदेशी जो भी कंपनियां हैं वो देसी कंपनियों के साथ या देसी कंपनियों के एग्जीक्यूटिव के साथ अपना वार्तालाप कर पाएँ। तो एक मंच बना दिया है जहां पर क्या है, आपकी भारतीय कंपनियां भी सूचीबद्ध हैं और उस पर जाकर विदेशी कंपनियों के जो भी हैं, जो भी विदेशी कंपनियां हैं उनके प्रमुख वहां पर जाकर आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं हमें किस कंपनी से कॉन्टैक्ट करना है, कैसे हमें जो प्लानिंग करनी है आगे की, तो वो कर सकते हैं। राष्ट्रीय निवेश को प्रोत्साहित और सरलीकृत करने की एजेंसी के रूप में इन्वेस्ट इंडिया की स्थापना भी इसमें की गई है, यानी इन्वेस्ट इंडिया की यहाँ पर स्थापना की गई है। इसके अलावा देश में निवेश को बढ़ावा देने के उद्देश्य के साथ मेक इन इंडिया पहल के तहत एक पूर्णकालिक इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन सेल की भी स्थापना की गई है, यानी निवेश प्रोत्साहन केंद्र की भी इसमें एक स्थापना की गई है, जिसका मुख्य काम क्या है कि सभी निवेश प्रश्नों को जानने समझने में मदद करना है। तो ये इसका यहाँ पर रोल है इसका। भारत में नवाचार और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए नवाचार प्रोत्साहन मंच भी शुरू किया गया है, जिसका नाम ए I am यानी अटल इनोवेशन मिशन के नाम से भी इसे हम जानते हैं। अटल इनोवेशन मिशन भी इसे स्टार्ट किया गया है, वही है कि नवाचार को बढ़ावा देना है। इसके अलावा एमएसएमई क्षेत्र के उद्यम को वित्त पोषण के लिए जो सिडबी है, तो इसके तहत आपका इंडिया एस्पायरेशन फंड की भी स्थापना की गई है, यानी जो स्मॉल इंडस्ट्रियल जो बैंक है, डेवलपमेंट बैंक है, तो इसके तहत यहाँ पर एक इंडिया एस्पायरेशन फंड की स्थापना भी की गई है। उद्देश्य यहाँ पर यही है कि लगातार छोटे छोटे उद्यमियों को बढ़ावा मिल सके। उदार शर्तों पर भारतीय एमएसएमई कंपनियों को शर्त आधारित अल्पावधि ऋण व आवासीय इक्विटी देने के लिए जो सिडबी है, इसने make in India loan for small enterprises यानी स्माइल नाम की एक स्कीम है, इसका भी शुभारंभ किया है। यानी इसका भी यानी सिडबी ने इसका भी एक शुभारंभ किया है ताकि जो आपके स्मॉल एंटरप्राइजेस हैं यानी एमएसएमई वाले स्मॉल एंटरप्राइजेस हैं, इनको बढ़ावा मिल सके। जैसा कि हमने ऊपर देख लिया था, जो आपके एमएसएमई वाले एंटरप्राइजेस हैं इनका योगदान अच्छा खासा अपने देश में है, तो यहाँ पर लगातार सरकार ये प्रयास कर रही है कि भाई इनको और बढ़ावा दिया जाए। विश्व के लिए असेंबल इन इंडिया है, यानी कि जो तमाम वैश्विक या ग्लोबल ब्रांड हैं जो कि अपने उत्पाद कहीं और बनवा रहे हैं, लेकिन सरकार उनसे प्रयास ये कर रही है कि अगर हो सकता है कि वो अपनी कंपनियां यहाँ पर ना लेकर आएँ, तो सरकार ये कहना चाह रही है उनसे कि आप हमारे यहाँ वो असेंबल करें। जैसे मोबाइल है, आपने देखा होगा रेडमी के फ़ोन जो आ रहे हैं, एमआई कंपनी के जो फ़ोन आ रहे हैं, तो उनके प्लांट लगे हुए हैं, आंध्र प्रदेश में उनके प्लांट लगाए गए हैं।
उद्देश्य यही है कम से कम यहाँ पर हमारे यहाँ मोबाइल असेंबल भी होगा तो भी हमारे यहाँ रोजगार लोगों को मिलेगा, और ऐसा हो भी गया है। अगर आप आंध्र प्रदेश में रेडमी का जो प्लांट लगा हुआ है, मोबाइल कंपनी है, तो वहाँ पर देखेंगे लगभग दो हज़ार से लेकर ढाई हज़ार महिलाओं को रोजगार मिला है। तो आप समझ सकते हैं, यानी सरकार ने ये कहा है कि बेशक आप अपने जो पार्ट्स हैं मोबाइल के वो चाइना में बना रहे हो, लेकिन असेंबल तो करो कम से कम, जिससे कि हमारे भारतीय लोगों को भी रोजगार मिले। वैसे सरकार तो पूरा प्रयास कर रही है कि मेक इन इंडिया किया जाए, लेकिन फिर भी कुछ कंपनियां ऐसी हैं जो कि अपने पार्ट्स यहाँ पर इंडिया में नहीं बना सकती हैं, तो उनके लिए विकल्प ये दिया गया है कि आप अपनी कंपनी यहाँ पर स्थापित करें और अपनी जो जो भी प्रोडक्ट बनना है उसको असेंबल करवाएं, जिससे क्या होगा, आपको टैक्स वगैरह में भी छूट मिलेगी और वो उत्पाद भी भारतीय मार्केट में सस्ता रूप में बिक पाएगा। तो इसलिए आपने देखा होगा तमाम कंपनियां ने अपने यहाँ पर प्लांट लगाए हैं, प्लांट मतलब, और उसमें मोबाइल वगैरह असेंबल हो रहे हैं। तो वही बताया गया है, इसके लिए भारत को विश्व के लिए असेंबलिंग असेंबलिंग करने के उद्देश्य से मेक इन इंडिया अभियान से एकीकृत करने की जरूरत है। और ऐसा करके भारत क्या है, वैश्विक निर्यात बाजार में अपनी हिस्सेदारी वर्ष 2025 तक बढ़ाकर साढ़े तीन परसेंट से बढ़ाकर ये 2030 तक छः परसेंट तक कर पाएगा, ये अनुमान है एक, तो ये बताया गया है। अगली आपकी जो हेडिंग है ये है स्टार्टअप इंडिया, यानी स्टार्टअप इंडिया पहल है, इसके बारे में बताया गया है। तो स्टार्टअप इंडिया जो अभियान है ये जनवरी 2016 में startup India and stand up India के नारे के साथ भारत सरकार ने इस योजना की शुरुआत की है। मकसद क्या है, वही सब मिले जुले मकसद है, नवाचार को बढ़ावा देना है, इसके लिए एक मजबूत पारिस्थितिकी विकसित करना है। तो यहाँ पर कंपनियों के लिए जो प्रस्तावित कार्यनीति है उसका जिक्र यहाँ पर इसमें किया गया है। जैसे बताया गया कि पूरे स्टार्टअप पारिस्थितिकी के लिए एक संपर्क सूत्र बने, इसके लिए स्टार्टअप इंडिया एक हब बनाया गया है, जहाँ पर क्या है, जो भी जो भी इन्वेस्टर या जो भी नवाचारी व्यक्ति इनोवेटर है वो आकर अपनी शंकाओं का समाधान कर पाए, तो एक स्टार्टअप इंडिया हब की स्थापना की गई है। इसके अलावा सार्वजनिक खरीद के लिए सरल कायदे कानून, जो भी जो भी कानून कायदे कानून बनने चाहिए जिसके जरिए जो विनिवेश की प्रक्रिया है या उद्योग लगाने की प्रक्रिया सरल हो जाए, तो वो कानून ऐसे बनाए जाने चाहिए। कम लागत पर पेटेंट परीक्षा की तेजी से निगरानी और कानूनी सहायता प्रदान करना, यानी जो लोग मान लीजिए किसी के पास नए विचार हैं, कोई नया कोई इनोवेशन कर रहा है, उसको उसको पेटेंट करवाने के लिए, उसकी निगरानी करने के लिए यहाँ पर कानूनी सहायता प्रदान की जाए, तो ये इसमें रखा गया है। इसके अलावा यहाँ पर निकासी के तेज और आसान नियम, यानी कोई पैसा निकालना चाह रहा है, कोई लोन लेना चाह रहा है, उसके तेज और आसान नियम हो। दस हज़ार करोड़ रुपए की पूंजी के साथ फंड ऑफ फंड्स, इसके जरिए वित्तीय सहायता प्रदान करना, ये सिडबी प्रदान करेगा। सिडबी ने फंड ऑफ फंड्स रखा है, इन्हीं के लिए दस हज़ार करोड़ रुपए की सहायता रखी है। पूंजीगत लाभ पर कर छूट देना, तीन वर्षों के लिए आयकर पर छूट देना, नए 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 जो इन्वेस्टर्स हैं तो या नए नए इनोवेटर्स हैं जो अपना स्टार्टअप स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो उनको ये इस तरह की जो प्रोत्साहन दिया गया है कि भाई आपकी लाभ पर हम कर छूट देंगे, तीन वर्षों के लिए इनकम टैक्स से छूट देंगे, कैसे भी करके आप स्टार्टअप स्टार्ट करो अपना, ताकि स्टार्टअप स्टार्ट हो जाएगा तो देश में लोगों को रोजगार भी मिलेगा। इसके अलावा जो आपका सेतु है, यानी self employment and talent utilisation है, इसके साथ A I M Atal innovation mission कार्यक्रम का आरंभ करना, उद्देश्य यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा देश में रोजगार जनरेट हो। यहाँ पर सात नए शोध पार्कों की स्थापना भी इसमें करने का लक्ष्य रखा गया है। आपने देखा होगा आईआईटी मद्रास के शोध पार्क की तर्ज पर यहाँ पर सात नए शोध पार्कों की स्थापना की जाएगी।
इसके अलावा जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में स्टार्टअप को बढ़ावा देना, क्योंकि जैव प्रौद्योगिकी आने वाले दिनों में एक अच्छा खासा एक विकल्प बन सकता है, तो यहाँ पर उसमें बढ़ावा देने की बात की गई है। वर्तमान समय में अगर हम देखें तो वर्तमान समय में देश के स्टार्टअप की जो स्थिति है, ये विश्व बैंक और कॉरपोरेट अफेयर मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार इसकी स्थिति कुछ इस प्रकार है। अगर हम नए उपक्रमों के मामले में देखें तो नए उपक्रमों के मामले में भारत आज जो है विश्व के तीसरे रैंक पर है, यानी हमारे यहाँ कोई नए स्टार्टअप जो स्टार्ट करने की बताई गई है तो हमारे यहाँ नए स्टार्टअप स्टार्ट करने में हमारा देश तीसरे स्थान पर आता है। यानी हमारे यहाँ जो नए स्टार्टअप हैं इनकी संख्या 2014 में सत्तर हज़ार थी, अट्ठारह में बढ़कर लगभग एक लाख चौबीस हज़ार हो गई है। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि सरकार जो इतनी सारी योजनाएं चला रही है, सरकार इतनी सारी योजनाओं के जरिए नए नए इनोवेटर्स को यहाँ प्रोत्साहित कर रही है, तो उसका कुछ पॉजिटिव रिजल्ट निकल कर आ रहा है। परिणाम ये है कि आज हम विश्व के विश्व में अगर नए उपक्रम स्थापित करवाने के मामले में तीसरे स्थान पर पहुंच गए हैं। जनवरी आठ दो हज़ार बीस तक देश में पाँच सौ इक्यावन जिलों में कुल सत्ताईस हज़ार चौरासी स्टार्टअप विद्यमान थे, यानी कुछ स्थानीय स्तर पर लोगों ने जो पहल करी है उनके जरिए आपके स्थानीय स्टार्टअप कितने बताए गए, सत्ताईस हज़ार चौरासी करीब विद्यमान है। स्टार्टअप की उत्पत्ति आज कृषि और विनिर्माण विनिर्माण क्षेत्रों से ज़्यादा कहीं सेवा क्षेत्र में ज़्यादा है, यानी सेवा क्षेत्र में स्टार्टअप तमाम आ गए हैं। जैसे आपने देखा होगा फूड के हैं, स्विगी, जोमेटो और भी हैं, ओला, ऊबर, ये सब जो है इस सेवा क्षेत्र के स्टार्टअप आपके यहाँ ज़्यादा देखने को मिलेंगे। स्टार्टअप का सर्वाधिक धनात्मक प्रभाव क्या है, विनिर्माण और सेवा क्षेत्रों पर पड़ रहा है, यानी इसका जो धनात्मक जो प्रभाव में देखने को मिल रहा है विनिर्माण पर भी मिल रहा है और सेवा क्षेत्र पर भी मिल रहा है, देखना देखने को मिल रहा है। इनके पंजीकरण में आने वाली दस परसेंट की वृद्धि से सकल जिला घरेलू उत्पाद में लगभग एक दशमलव आठ परसेंट की वृद्धि होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब ऐसे स्टार्टअप लगाए जाएंगे, ऐसे स्टार्टअपों में वृद्धि होगी तो उससे क्या होगा, हमारे जो सकल जिला घरेलू उत्पाद है इसमें भी हमें वृद्धि देखने को मिलेगी, लगभग एक दशमलव आठ परसेंट की वृद्धि यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी। तो ये आपका स्टार्टअप इंडिया के बारे में आपने जान लिया। हमारी सरकार ने जो कोविड नाइन्टीन में कुछ औद्योगिक सुधार के लिए कुछ कदम उठाए थे, उन कदमों को थोड़ा जानना आवश्यक है, क्योंकि वर्तमान में हमें जो पिछले साल की नीतियां हैं, यानी 2020 में सरकार ने जो कदम उठाए थे, तो वो हम यहाँ पर थोड़ा जानेंगे। जैसे डिफेंस सेक्टर में, प्रतिरक्षा में, तो प्रतिरक्षा क्षेत्र में जो एफडीआई है इसके स्वतः अनुमोदित स्तर को चौहत्तर परसेंट किया गया है, यानी डिफेंस में चौहत्तर परसेंट तक एफडीआई की मंजूरी दी, दे दी गई है। और आपका जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है इसका संगठन करना है अच्छे से, यानी जो भी हमारे यहाँ ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड कार्यरत हैं, आपने देखा होगा हमारी सेना के लिए जो भी साजो सामान उपलब्ध करवाने के लिए, हथियार उपलब्ध करवाने के लिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है, इसको संगठित करना है और साथ ही साथ इसको स्टॉक एक्सचेंज में सूची सूचीबद्ध करवाना है, यानी एनएसई और बीएसई में सूचीबद्ध करवाना है, ताकि यहाँ पे पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट को, विदेशी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को भी इसमें प्रोत्साहित किया जा सके। इसके अलावा अंतरिक्ष, यानी आप लोग जानते हैं इसरो हमारे यहाँ एक उभरता हुआ संगठन है, अभी तो फिलहाल में सरकार के ही स्वामित्व में है, लेकिन सरकार प्रयास ये कर रही है इसके जो भी रिसर्च है, इनोवेशन है, या फिर जो भी सैटेलाइट लॉन्चिंग है, उस प्रक्रिया को और फास्ट बनाने के लिए तमाम हम एक अपने यहाँ लॉन्चिंग हब बनाने के उद्देश्य से सरकार क्या कर रही है, इसमें निजी भागीदारी को प्रोत्साहित करना है इसमें। तो इससे क्या हुआ, इसरो की सुविधाओं को उपयोग में लाने का प्रावधान भी इसमें शामिल है, यानी कि यहाँ पर निजी भागीदारी को यहाँ पे प्रोत्साहित करना है, इसमें इसमें भी यानी कि भाई डिसइन्वेस्टमेंट यहाँ पे स्टार्ट करना है।
उड्डयन, यानी कि जो आपका जो भी आपकी उड्डयन एविएशन मंत्रालय है तो बताया, उसके अकॉर्डिंग बताया गया है जो पीपीपी मॉडल है यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल है, इस पर आपके यहाँ छः और हवाई अड्डों की नीलामी का निर्णय लिया गया है। इसके अलावा बारह अन्य हवाई अड्डों में निजी निवेश का भी यहाँ प्रस्ताव इसमें रखा गया है। खनिज के क्षेत्र में देखिए, खनिज के क्षेत्र में भी सरकार क्या है, सरकार का जो पहले एकाधिकार था, जैसे कोयला खनन हुआ, बालू खनन हुआ, इन सब में इनकी एकाधिकार की समाप्ति की गई है। और यहाँ पर अब वाणिज्यिक यानी कॉमर्शियल खनन की अनुमति भी दी गई है। निजी क्षेत्र को पचास कोयले के ब्लॉकों में बोली लगाने की अनुमति दी गई है और निजी क्षेत्र को निष्कर्षण का में भागीदारी की भी यहाँ पर अनुमति इसमें खनिजों में दी गई है। बिजली में क्या किया गया है, संघ शासित प्रदेश हैं, इनकी बिजली कंपनियों का निजीकरण करने की घोषणा की गई है। जितने भी संघ शासित प्रदेश हैं यहाँ पर बिजली सरकार के अधीन न रहकर प्राइवेट कंपनियों को दे दी गई है। परमाणविक अनुसंधान यानी जो आपके न्यूक्लियर एनर्जी जो भी केंद्र हैं उनमें क्या किया गया है, तो परमाणविक अनुसंधान जो है वहाँ पर जो मेडिकल आइसोटोप वगैरह इनका उत्पादन होता है, इनके लिए परमाणविक अनुसंधान संयंत्रों को पीपीपी यानी कि वही पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में स्थापना इनकी करनी है। देश के स्टार्टअप व्यवस्था को नाभिकीय क्षेत्र से जोड़ने के लिए भी एक मजबूत TDIC in technology development cum incubation, तो ये सेंटर की स्थापना करनी है। यानी कि यहाँ पर आप मोटे मोटे अनुमान में एक समझ सकते हैं, सरकार प्रयास यही कर रही है, वर्तमान सरकार, सभी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट को प्रोत्साहित किया जाए, सभी सेक्टर में एफडीआई को लाया जाए, ताकि हमारे देश में जो पैसे की किल्लत बनी रहती है, फंड की किल्लत बनी रहती है, उसको दूर किया जा सके। जैसे सामाजिक अवसंरचना है, जो सामाजिक अवसंरचना के लिए यहाँ पर यानी एक व्यवहार्यता फंड होता है, वायबिलिटी गैप फंडिंग होती है, बीजीएफ होती है, इसके स्तर को बढ़ाया गया है तीस परसेंट, यानी केंद्र राज्य को यहाँ पर मिलाकर किया गया है। अब तक ये बीस परसेंट था, तो इस पर टोटल इक्यासी सौ करोड़ रुपए का व्यय का अनुमान है। यानी सामाजिक संरचना में आपकी भाई शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सब चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है, तो इनमें इतना अनुमान यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप इसको देख के समझ सकते हैं कि यहाँ पर मोटे मोटे अनुमान या उद्देश्य के तौर पर मैं बताऊँ कि यहाँ पर सरकार का उद्देश्य यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा एफडीआई को प्रोत्साहित किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा सरकार के हिस्से को कम किया जाए और विदेशी निवेश को यहाँ पर और निवेशकों को प्रोत्साहित किया जाए। इसी के साथ आपका यहाँ पर पार्ट टू कंप्लीट हो जाता है। आई होप आपको शाम तक पार्ट थ्री भी मिल जाएगा। आप लोग जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।